हेलो दोस्तों, आज descriptive CHSL 2021 का हुआ है। तो आज हम मेरे साथ अभी मैं भी अभी देख के आया हूँ और मेरे साथ एक और मेरा दोस्त है, वो सी CHSL 2020 में सेलेक्टेड है और ESIC में भी सेलेक्टेड है। CHSL 2020 का ज्वाइनिंग करने वाला है अभी और होम स्टेट के लिए CHSL 2021 का एग्जाम दे रहा है। तो वो भी दे के आया, उन्होंने हिंदी में लिखा है और मैंने English में लिखा है। तो हम लोग आज देखेंगे इसका एनालिसिस। तो सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे साथ अभी मेरे साथ अभी मुन्ना कुमार हैं, तो इंट्रोड्यूस आपको करवा दिए। अब मैं इनका थोड़ा सा एनालिसिस के लिए इनसे अभी बातचीत करने जा रहा हूँ। ओके, सबसे पहले आप हमको ये बताइए कि आज का एस्से का टॉपिक क्या था,
आज का ऐसे का टॉपिक था लुभावनी दुनिया में एकाग्रता खोते युवा।
इसके बारे में थोड़ा आप हमको डिटेल बताइए, जो नए बच्चे हैं वो थोड़ा देखेंगे, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
सबसे पहली बात यह है कि हमें कुछ भी जो है सब सब टॉपिक से मिलजुल के ही लिखना पड़ता है, क्या कि हम लोग कभी ऐसे खास टॉपिक का प्रिपेयर नहीं कर पाते हैं। और ये एसएससी जितना भी है वो अपने से लिख मतलब लिखने का क्षमता ही देखता है, ना कि कोई रटा रटाया सब्जेक्ट का।
थोड़ा इस टॉपिक के बारे में बताइए, इस टॉपिक में आपने क्या लिखा और आपको कितना नंबर आने का उम्मीद है।
जैसे मेरे पिछले बार सिक्सटी फाइव नंबर आए थे, तो इस बार हमको लगता है सेवेंटी सेवेंटी प्लस रहना चाहिए। और हमने लिखा इसमें, जैसे अभी आजकल के युवा हैं वो जैसे देखिए कि जैसे युवा हमारे देश का रीढ़ की हड्डी होता है, कोई भी चीज़ का या तो फिर अर्थव्यवस्था बनाने के लिए हो या प्रौद्योगिकी के लिए हो, सब चीज़ काम IT sector में हो, सब में युवा ही कर सकता है, ना कि कोई बुज़ुर्ग। तो इस सब के बारे में लिखे। प्लस आज जो है अश्लील वीडियो या तो फिर जो देश राजनेता वगैरह है जो इसको भड़का देता है कुछ चंद पैसों के लिए। अभी देखे होंगे कि रेलवे हो या तो फिर और कोई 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 भी सेक्टर में, तो सब में राजनेता रहे तो कोई चीज़ अपना पर्सनल इन्फॉर्म पर्सनल फ़ायदा के लिए दूसर को भड़का देता है, स्टूडेंट को भड़का देता है और उससे दंगा हो जाता है। ये सब के बारे में लिखना पड़ा।
और आप लेटर लेटर का भी टॉपिक थोड़ा बता दीजिए और लेटर में फॉर्मेट वगैरह बारे में थोड़ा बता दीजिए।
इसमें लेटर का जो था तो था कि सैलानियों की पर्यावरण के प्रति या संवेदनशील को लेकर शिकायत हेतु संपादक प्रभात खबर के वहाँ के बारे में संपादक को लिखना था।
तो इसमें ये बताइए कि इसका मीनिंग क्या होता है और थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए इसका मीनिंग वगैरह।
इसमें था एड्रेस दिया हुआ था, मेघालय का दिया हुआ था, जो हमारे एक पहाड़ी एरिया के अंतर्गत आता है, मेघालय, शिलोंग ये सब। तो उसमें जैसे जितना भी था टूरिस्ट वगैरह जो जाते हैं वो कहीं ना कहीं प्लास्टिक वगैरह कचरा वगैरह करके छोड़ देते हैं, जहाँ घूमने जाते हैं वहीं फेंक देते हैं। तो इस सबसे हमारे पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है, उसके बारे में लिखना था। तो ये तो आसान टॉपिक था, कोई भी लिख सकता है, सिर्फ इसका जो है फॉर्मेट सही रहना चाहिए।
अब मैं आपको ऐसे का टॉपिक बता देता हूँ दोस्तों। जो ऐसे का जो टॉपिक था ना, वो था youth losing focus in an enticing world. इसका मतलब वही हुआ कि दिखावेपन की दुनिया में यूथ लोग जो है फोकस लूज कर रहे हैं। तो मैंने भी यही लिखा है कि science without character, technology without moral values, तो ये सब आज के दुनिया में कोई काम के नहीं है। और इसमें मैंने लिखा कि आज के जनरेशन जो है वेस्टर्न कल्चर की तरफ ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं और अपना जो इंडियन कल्चर है उसको लूज करते जा रहे हैं। ओवर द हॉरिजॉन प्लेटफॉर्म जैसे नेटफ्लिक्स हो गया और हॉटस्टार वगैरह हो गया, ये सबसे लोग गलत इंस्टीट्यूशन, ये सबसे देख के लोग प्रेरित होते हैं, गलत इंस्टीट्यूशन लोगों के दिमाग में आता है और लोग डिस्ट्रैक्ट होते हैं, फोकस लूज होता है। तो ये सब सब मैंने लिखा है। तो और मैंने इसका इम्प्रूवमेंट के लिए ऐड किया है कि जो स्कूल वगैरह में है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन वगैरह में, वो भगवत गीता वगैरह ये सब इंट्रोड्यूस करना चाहिए और अपना जो ओरिजिनल हम लोग का जो एथिकल वैल्यूज़ है और उसको बढ़ावा देना चाहिए। तो कुल मिला के आपको मॉरलिटी से रिलेटेड ही चीज़ लिखना था ताकि पीसफुल माइंड किस तरह से डेवलप किया जा सके और कंसंट्रेशन लोग जो है यूथ जो जो फोकस लूज कर रहे हैं वो कंसंट्रेट किस तरह से रह सके। तो कुल मिला के यही सब लिखना था, तो मैंने ये सब लिखा है। और पिछले बार भी मेरे को, पिछले बार तो मेरे को 53 मार्क्स मिले थे, लेकिन इस बार उम्मीद कर रहा हूँ कि 60 प्लस मिल जाए। और लेटर का टॉपिक हिंदी में तो आपको बता दिया, मैं English में बता देता हूँ। तो लेटर का जो टॉपिक था वो था कि एडिटर को, प्रभात खबर का एडिटर को लेटर लिखना था, किसके regarding, insensitivity shown to the environment by the tourist to visiting your area. मतलब जो टूरिस्ट लोग आपके एरिया में विजिट कर रहे हैं वो इन्वायरमेंट के प्रति इनसेंसिटिविटी, मतलब जहाँ इन्वायरमेंट को केयर नहीं कर रहे हैं, जहाँ तहाँ गार्बेज वगैरह फेंक रहे हैं, कचरा वगैरह कहीं भी फेंक रहे हैं, ठीक है, जिससे इन्वायरमेंट को नुकसान हो रहा है, जिससे नंबर ऑफ विजिटर्स कम हो रहा है डे बाई डे, तो ये सब लिखना था। तो ये मैंने लिखा है, जो जो फॉर्मेट होता है वो फॉर्मेट में मैंने लिखा है। तो मैंने आपको हिंदी और English दोनों का टॉपिक बता दिया। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा और वीडियो को ज़रूर लाइक करें दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you, जय हिंद।